मैं हूँ अभिशेक बारेट और आप देख रहे हैं धमचेक, धमचेक के चुनावी आत्रा इस वक्त जैसल मेर मेर में हैं बीजेपी कार्याले के बाद में हमने रुख किया है कॉंग्रेस वालों का यहां पर हम रूपाराम धंदेव जो यहां से प्रत्याशी हैं उनसे मिलना चाहते थे लेकिन वो इस वक्त फिल्ड में हैं इसलिए कुछ कार्यकरता हमारे साथ में जुटे हुए हैं हम उनसे बात करेंगे विकास की बाते होंगी सियासत की बाते होंगी और भी तफसील से हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे पहले तो आप सभी लोगों का स्वागत दें दमचिक के साथ में जुटने के लिए आप नाम बताएं मैंना नाम सर दुर्गेस अचारे यहां की बेशिक समस्याइं क्याक्या है यह सलमे tweet में सर बेसिकली समस्या तो है यहां पानी की और रोजगार का साधन क्योंकि इस बोर्डर एरिया है और यहां आजी वियाका का साधन बिल्कुल कुछ नहीं है कि वोग गाइडिंग करते हैं और खेती है, खेती में पिछले पांस साल से ना तो सरकार ने पून रूप से पानी दिया है, किसान यहां से पलाइन करके बाहर जा रहे हैं, और रोजगार के कुछ भी सादनिया सरकार ने उपलब नहीं करवाए हैं, तो इन समस्याँ को कैसे द यहां डवलब किया है जिससे हमारे आप पड़ोसी जिलाया बाडमेर वहां लोग खारा पानी पीते थे तो पिछली आज से छे-साथ साल पहले लब 2010 में सोनिया गांदी वहां आये थे और वहां उन्होंने उद्गाटन किया था नहर का मीठा पानी पोकरन पोचाया था बाड गाओं के लोग हैं जिनको वास्ता में हम समस्या ग्रस्त देख सकते हैं क्योंकि हम कौर गाओं तक जाते हैं उनसे बात करते हैं उसका क्या रीजन है कि जो बाइतू की जो साफ लाइन है वो पोकरन की अलग परिज़ना थी लिफ्ट कैनाल तो पिछली सरकार में साले साफ से इसका डिले होने का यही कारण है सांग सिंग बाटी भी ताल ठोक रहे हैं आपके खिलाफ सांग सिंग बाटी ताल ठोक रहे हैं प्रतियासी है बाजबा के वो अपनी दोड कर रहे हैं हम अपनी दोड कर रहे हैं लेकिं सांग सिंग ने उससे भी पांस साल पहले यह काम किया था लेकिन लोगों ने उन पर पूर विश्वास करके जनता के वो विश्वास खरा नहीं उतर पाए उसका यह रीजन यह है कि इस्वार कॉंग्रेस की तरफ लोगों का चुका हुए एक कड़वा सवाल है कि मतलब आपका जो जैसलमेर है उसमें सिर्फ दो में उनका ट्रांसफर किया गया और यहां की सियासत गर्म हो गी थी जिन साले मुहमत की बात आप कर रहें गाजी फकीर की बात जो कर रहें हिस्ट्री शीट कुली थी यह 2011 की यह बादचीत है तो एस पी ने यह आरोप लगाये थे उस समय कि मुझे काम नहीं करने दिया गया तो यहां की सत्ता में तो कॉंग्रेस थी कॉंग्रेस पर यह आरोप थे और अशोग गैलो उतने बाद में सफाई भी पेश की थे देखो साब यह क्या है ओपोजिशन के लोग इन बातों को उच्छालते हैं कुछ भी ऐसा उनके खिलाब नहीं पाया गया है इसका कारण यह पंकर चोधरी का जो मुद्दा था खास बात यह है कि हम वो मुद्दा समझना चाहते हैं और वो भी जैसल मेर की जनता से आप लोग होते हैं अपोजिशन ने इसको हवा बढ़ाय था उनको कमजोर करने के लिए लेकिन देखो उनका यहां जनादार है उनके वो अपने किया है तो इस दोनों चीजों से साफ जाहिर होता है कि यह बढ़ा रोचक है कि इन्होंने अच्छी बात इसमें जोड़ दिये कि पंकर चौधरी की वाइफ जो है मुकुल पंकर चौधरी उन्होंने कांग्रेस का दामन थाम लिया है बड़े भाई कहने लगी है मानवेंद जैसे युगो के लिए बहुत सारी तकलिव है जैसे इसकूल में टीचर नहीं है और टीचर आते तो इसकूल बेखा लिये जैसे टीचरों की यहां पर बहुत सारी दिकत है लेकिन जैसल में से लगबाग ए एक मेने पहले दो टीचरों का जालावार भी टांस्पोर किया गैलो सरकार 2008 से लेकर उन्हों 2011 तक यहां हर गाओं में सकूले बनवाई थी सकूलों को जोड़ा था लेकिन इस सरकार ने सकूलों को एक ऐसा तोड़ कर दिया को आज की तारिक में वो सकूले एक धरमसाला बन गई है तो गाओं में वहां लोगों की साधी बारत है वहां पचास-पचास किलोमेटर दूरी पर करिया तो लोगों को वहां जाने की दिक्कत है बच्चों को जाने की दिक्कत है बच्चों के परीजन को वहां जाने की दिक्कत है तो काफी गहरी समझी आई है शिक्षागली दूसरा रोजगार के लिए है तो रोजगार में यहां के वो बार जाते हैं पढ़ने के लिए तो मेरा मानना यह है कि जब तक छोटे चहरों को विकास नहीं किया जाएगा वहां रोजगार के वहां इंडिस्टीज अगर नहीं लगेगी तो विकास जब तक पूर्ण रूप से विक्सित नहीं हो पाएगा क्योंकि आज जैपूर है बड़े-बड़े मानना गरे हैं वहां इंडिस्टीज वगर लगे तो वो तो पहले सी डवलप है मेरा मानना यह है एक जो सीमा बतरी छेतर है जैसल मेर है बाण मेर है जालोर है यहां कुछ उद्योग लगे नहीं पूस्छ को लेकर कितना ध्यान दिया जाता है सरकार सा। नहीं के लोग आते हैं और फोड़ा सपोर्ट निलता है क्योंकि वो अर्ट कंडिशन Chicago है. कि यहां बेरोजगार लोग है वो गाइडिंग से अपना गुजारा चलते हैं तो उनका मुद्दा था काफी 5 साल के अंदर लेकिन लोगों को उन्होंने जो युवा उनको उन्होंने लाइसे जारी नहीं किया तो आज आज की युवा वो भी आज इसका मुद्दा बना के बै दूसरी विदानसभा की भी बात कर लेते हैं क्योंकि यह जिला मुख्याले है। यहां बर यह है कि बीजेपी ने भी ट्रंप कार्ड खेला है। एक फ़कीर है तो दूसरा संत है, संत को उतारा गया है, प्रतापूरी को उतारा गया है। तो ऐसा लगता है कि आम जंता जो ह वो हिंदू, मुसल्मान जाती इन आधारों में उलजके रहा जाती है तो वहाँ योगी आदित नेंदाद, मोदी जी ने बड़ी बड़ी रेलियां की, बड़े बड़े जुमले वादे किये, ऐसा तो हम ऐसे कह सकते हैं कि कल राहूल गांदी भी यहाँ पहुंच रहे हैं, तो साफ उन्हों ने भासंट दिये, लेकिन उसका साफ रिजल्ट क्या पिछले पांच सालों में जीरो, वहाँ एक भी रोजगार के सादन नहीं, लोगों को पानी से तरस्त है आज भी वहाँ, पिछली गैलो सरकार की समय जो हैंड़ पानी में लगवाई पानी के लिए लगवाई गए थे, वहाँ उनका मेंटीनिस तक का खर्चा इन्होंने नह पाना साही की है, बदमासी, अपराद बड़ा है पोकरण के अंदर, तो जनता हुआ की खफा है, इस वार को मेंटीनिस तो आपको विद्यूत के लिए, किसानों के लिए मैं एक सवाल आप से पूछ लेता हूँ, किसानों को इस समस्या से निदान मिल पाता है, बिजली पान पान साल के अंदर, पानी की पूरी रड़ रही, एक भी इसाब किसान नहीं है, जिसकी कमर तोड़ दी किसानों की, और भाव जो किस्व में थे, वो इस्तिर कर दिये, और गेलो सरकार में अनाज के भंडार भरे हुई थे लोगों के, आज खाने को अन नहीं है, एक दाना भ पड़ी है, और पर्टन को भी इसमें धका लगा है, नहीं के बड़ा हमला है इस सरकार से, और अभी जो भाजबा सरकार है, वो कते भरेष्ट है, जिसकी कोई सीमा नहीं है, और रोजगार के लिए कोई साधन नहीं है, उल्टे रोजगार से वो छीने हैं, दिया नहीं है, उनको मारा पीटा, उनकी जमीन आज भी अडब करके और अवेद घेती कर रहे हैं आज की तारीक में, जिनका कोई लेना जब कि 30% आर्क्षित है, सरकार ने अरक्षित दे रहे हैं, आपको लगता है कि यह अब आगर मतलब क्योंकि जब हम बीजेपी की दफ्तर भी गए थे, म आपके पूर मुख्य मंतरी अशोग गैलोत के कुछ काम हम गिना देते हैं, तो उन्हों ने जब यह कहा कि 21 सीटों पर जो पार्टी सिमट गई, तो उसका राजस्तान में क्या वजूद होगा, आप, आप बताये, उसका वजूद यह अभी जो भाजपा सरकार वो भी बौक इसलिए एक को तो संत को उतर दिया, एक को पुरान जो दस साल पहले विदाएक था, उनको अभी बापिश लाए, पर तु जनता इनको, साथ तारी को मत दे के पूरा जबाब देगी, तो आपके इसाब से साथ तारी को जब नतीजे आएंगे, तो वो कॉंग्रेस के पक्ष में होंगे, आप पर बीजेपी बहुत सारे आरोप मट देती है, तो आप इस समय जो बीजेपी का जब हम पाली थे, तो पाली में भी हमने कुछ ऐसे सवाल किये, कि यहां पर छे सीटें जो हैं, तो उन पर वो लगातार बंदाब बीजेपी के साशन वाली सीटें हैं, तो क अधिकारी पोस्ट पे थे, अभी सोशल एंजिनेरिंग वालों को, मतलब एंजिनेरिंग जो स्तरबर है, मेरे वो वाटरोक्स, जो पानी का जो डिपार्टमेंट है, सीचाईवगा, वाग हो या किसी परकार की, उन्होंने खुब सारी योजना चलाई थी, घेलो सरकार के ट जिता है, तो वो जन आयक प्रतिनीती बनने के बाद में वो लोगों के कितना काम करेंगे, एक सोचने की बात है, पिछला चुना उन्होंने लड़ा था, कॉंग्रेशन ने टिकट दिया था, बिल्कुल अल्प मातर से वो, 200, 2500, 2500 वोटों से वो पराजित हुए थे, तो एक स जाए, जो टेक्निकल तरीके से काम करें, और जो लोगों को पाने की सुविदा है, मूल बूद सुविदा है, लोग यही चाहती है, और जनता क्या चाहती है? आपके प्रत्याशी के उपर जैसे अगर बीजेपी हमला बोलती है, तो दलित समाच से वो आते हैं, तो वो कहते हैं कि अल्प संक्यों को और दलितों को चेहरा बना कर मेशा कॉंग्रेस आ जाती है, यह कॉंग्रेस का एक तरीका रहा है, ताकि वो अपनी राजनीती को जो किशेश वर्ग हैं, उनसे मतलब हासिल कर सकते हैं, तो साब दलित वर्ग वाली जो बात कह रहे हूं, तो साब यह भी देखो न उनकी पीजे जनाधार कितना है, ब्रामन भी है, राजपूत भी है, महिश्वरी भी है, ऐसी कास्ट उनके सपोर्ट करती है, तब उनका नाम आ उनकी समाधान करने के लिए प्रतिनिद्य तैयार करती है, तो कुछ आदार होते हैं, जब भी संक्रिन टिकेट देता है, और रही बात वोट बेंक की, तो सेस्ट टिकर्ट का परमपरागत वोट है कॉंग्रिस का, मनियोर्टी है, अधर जाते हैं, मैं आपको रोकता हूं इ उनसे बात कर रहे थे, तो उनके एक जो कारे करता थे, उनसे गलती हो गई, उन्होंने कहा कि, नहीं हम भगवा समर्थक हैं, हिंदुत तो आएगा, किसी भी पार्टी के साथ में, अगर हिंदुत तो या कोई, मतला नीजी ही जुड जाते हैं, आपने कहा कि उनका एक वोट कुछ देर पहले जब हम उनके साथ थे, तो वो कह रहे थे कि हिंदुत तो आएगा, प्रताप पुरी के माद्यम से हिंदुत जो है वो आपस आएगा, अना बगवा करन होगा, तो बगवा करन हिंदुत तो इसमें कुछ वर्ग पिछड जाएंगे, अगर आप दलितों की ब बात करेंगे चाहिए योगी आदिर नहात आजाए या कोई भी नहता आखी करेगा, वहीं बीजेपी के मानियोटी के कैंडिडे जैसे यूनिस खांजी को टॉंक से टिकट दे दिया, वहीं ये हिंदुतु आपके वहाँ बात करेंगे, वहाँ तो उनके लिए बड़ी दिल दोरी राजनीती है, लोगों को पेकूप बनाने का काम किया इनोंने, बाकि इनके पास कोई आदार नहीं है, अन्तवे एक सवाल पूछ लेते हैं, कि इस बार आप प्रतीनी दित्व करेंगे समग्र राजस्थान का, बिल्कुल साब करेंगे, कॉंग्रिस की सरकार बने की, और लोगों का विकास होगा, बिल्कुल साब, हमारे जेसलमेन में, अगर हमारे परतीयसी रूपा रामजी जीते हैं, तो हर परकार की समझ्या काहा, निवारान होगा, चाहे नहर में पानी का हो, रोजगार का हो, बाकि सरकार बन जाती है, तो आपको साब में अपने चेतर क की बात पूछ लें, तो भी वही जवाब रहने वाला है, बिल्कुल साब, सरकार जो मनेगी हों हर प्रियास रहेगा, कौ्गर्स सरकार का कि लोगों को रोजगार दे, बिल्कुल बिल्कुल हमारा, हमारा मैनी फेस्टो भी जो बनाया है, उनलिए हैं, जनताओं के हर छेतर म समझ्या है वोई लोगों की मूलबुच समझ्या है तो उस पे सरकार पुरा फोकुस करेगी तो आप लोगों ने अच्छे से हमारे सारे सवालों के बाकी से उत्तर दिये हैं पहले तो उसके लिए शुक्रिया और युवा होने के नाते आपने बहुत सारी अच्छी चीजें भी राजस्तान में क्योंकि जब लोग आपको देखेंगे तो कुछ सियासत को और जहीन तरीके से समझ पाएंगे ठीक है तो हम से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का तो ये युवाओं का जो मानना था जो उनकी दलीलें थी किसी भी सरकार से उनकी तकरीरें थी वो जैसल मेर से आपने जानी हम किसी नई जगे पर सियासत की नई बातों के साथ में समस्याओं के साथ में और दाओं और उनकी पड़ताल के साथ में आप से रूबरू होंगे तब तक आप धमचेक मचाते रहें